जय माता दी दोस्तों। रिश्तों में, संबंधों में, रिलेशनशिप में, पारिवारिक लाइफ में, दाम्पत्य जीवन में झगड़ा हो, अवसाद हो, विवाद हो, अलग होने की संभावनाएं बन रही हो या आप अलग हो गए हो, अगर आपका रिश्ता अलग होने की कगार पर खड़ा है या अलग हो चुका है लेकिन आपको उसी रिश्ते में बंध जाना है, लेकिन आपके रिश्ते में पाखंड बहुत है, प्रपंच बहुत ज्यादा है, अगर आपके रिश्ते को संभालना मुश्किल पड़ रहा है तो आज का दिन आपके लिए है। आपके जीवन में प्यार से रिलेटेड, रिलेशनशिप से रिलेटेड, दाम्पत्य लाइफ से रिलेटेड, वैवाहिक जीवन से रिलेटेड, आपके शादीशुदा जीवन से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो अब नहीं रहेगी। उसका सॉल्यूशन आपके पास होगा जो आप खुद ही कर सकते हैं। जीवन में मधुरता समाप्त हो गई है, विवाद बढ़ गया है, समस्याएं बढ़ गई हैं और संभालना मुश्किल हो रहा है। किसी चीज को ठीक करने के लिए आपको अपनी खुद की जरूरत है। प्रेम भगवान से कम नहीं है। आज उसी दिशा में फिर से हो सके तो एक बात कहूंगी कि मैं आज एक छोटी सी सामग्री आपके जीवन को बेहतर बनाने का साधन बताने आई हूँ। एक छोटा सा नारियल और एक धागा आपके जीवन में उनको बांध कर ले आएगा। एक अच्छे भाग से, लेकिन प्यार के जमीन की चट्टान टूटने लगे तो नारियल आपके पूरे संकट को हर लेगा। ये सब कुछ एकजुट होगा और इसका प्रमाण भी आपको देखने को मिलेगा। इसका प्रभाव हर किसी को मिला है। आपके बीच का झगड़ा समाप्त हो जाएगा। इसके लिए आपको एक कच्चा सूत लेना है। इस कच्चे सूत को दूध, केसर और हल्दी से रंग दीजिए। वे आपके अपनी नाप के बराबर से तीन गुना कर लीजिए, मतलब आप तीन बार आ जाएं उतना बड़ा धागा आपको लेना है। एक नारियल में इसको पूरा लपेट देना है। इसे पूरा अच्छी तरीके से लपेट देना। अब इस नारियल को अपने आंखों के सामने लाकर बात करिए। ये लक्ष्मी जी का भाई है, इसमें बड़ी शक्तियां हैं। इससे हवन, कलश, हर चीज में इसका इस्तेमाल होता है। तो अब आपको इससे अपनी सारी परेशानियां दिल खोल के कहनी है। आपको इससे प्रार्थना करनी है। प्रार्थना में आपको अपनी सारी तकलीफें स्पष्ट रूप से बतानी है। अब इसे अपने ऊपर से सात बार उतारें और खूब सारी आग जलाकर या जलती हुई आग में हवन में डाल सकें तो आप इसे इसमें डाल दीजिए। स्पष्टता होनी चाहिए कि उसमें कुछ खास होगा, आपके ऊपर वो होगा, आपका उनके जीवन में दोबारा स्वागत होगा। आप अपने मन से, सच्चे दिल से इसे अपनी सारी तकलीफें बताइए, आपकी सारी परेशानियों का हल हो जाएगा। जय माता दी दोस्तों।